नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Civil Pitamah civil engineering training institute के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों, मैं कॉर्पोरेट ट्रेनर आशुतोष पाठक आज आपसे इस वीडियो में बात करूंगा difference between WBM and WMM, यानी WBM का मतलब होता है water bound macadam and WMM का मतलब होता है Wet Mix Macadam. दोस्तों, आज के वीडियो में हम इन दोनों के बीच में डिफरेंस जानेंगे और देखेंगे कि दोनों में क्या बेसिक डिफरेंस होता है, कौन सा हमें यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं वाटर बाउंड मैकडम के बारे में। तो वाटर बाउंड मैकडम को WBM भी बोला जाता है। तो इसमें जो टर्म मैकडम होता है वो जॉन मैकडम के नाम के पे पड़ा हुआ है। तो दोस्तों, जो WBM होता है, WBM के में जो पेमेंट कंस्ट्रक्शन होता है उसमें जो बेस कोर्स होता है उसमें जो मटेरियल यूज़ करते हैं वो क्रश्ड एंगुलर एग्रीगेट्स या ब्रोकन एग्रीगेट्स होते हैं, जिनको मैकेनिकली इंटरलॉक किया जाता है रोलिंग के द्वारा। तो दोस्तों, जो इसमें वॉइड्स प्रेजेंट होते हैं, वॉइड्स को स्क्रीनिंग मटेरियल और बाइंडिंग मटेरियल का यूज़ करके हम फिल करते हैं with the assistance of water, water का यूज़ करके। तो दोस्तों, जो WBM का बेसिकली यूज़ होता है वो सब बेस कोर्स, बेस कोर्स और सरफेस कोर्स में ही हम यूज़ करते हैं दोस्तों। तो वाटर बाउंड मैकडम की जो कॉम्पैक्टेड थिकनेस होती है वो 100 mm से 75 mm के बीच में होनी चाहिए दोस्तों। तो वैसे ही जो WMM होता है उसको Wet Mix Macadam भी बोला जाता है। तो wet mix macadam basically suitable capacity के कंट्रोल्ड कंडीशन में प्रिपेयर किया जाता है मिक्सिंग प्लांट में। तो उसमें जो वाटर एडिशन होता है वो MC पे वाटर ऐड किया जाता है और उसको सुटेबल कैपेसिटी पे पॉजिटिव मिक्सिंग की जाती है और उसको पेवर के द्वारा सरफेस पे ले किया जाता है। तो दो WMM का basically use high traffic roads के लिए किया जाता है। इसका use base course, sub base course में हम करते हैं दोस्तों। वैसे ही जो कॉम्पैक्टेड थिकनेस होती है WMM की वो 75 mm से कम नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि WBM और WMM के बीच में बेसिक डिफरेंस क्या है। तो यहाँ पे हम कुछ क्राइटेरियाज के बारे में बात करेंगे कि किन क्राइटेरिया के बेस में हम इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे हम देखते हैं कि किन क्राइटेरियाज के बेस में हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो सबसे पहले जो क्राइटेरिया हमने लिया है वो यूज़ कर लिया है। तो water bound macadam basically base course, sub base course, surface course में भी इसको यूज़ किया जाता है। लेकिन जब हम इसको सरफेस कोर्स में यूज़ करते हैं तो हमारे पास जो कंडीशन पेवमेंट की होती है वो धीरे धीरे डिटोरिएट होती है, रहती है ट्रैफिक कंडीशन के कारण। वैसे ही WMM जो होता है वो भी हम sub base course, base course, surface course में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो WMM होता है वो हाई ट्रैफिक रोड्स के लिए हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे जो मटेरियल यूज़ करते हैं वो क्रश्ड एंगुलर एग्रीगेट हम यूज़ करते हैं, स्क्रीनिंग मटेरियल यूज़ करते हैं और बाइंडिंग मटेरियल का यूज़ करते हैं with the addition of water. तो यहाँ पे WBM में कोर्स एग्रीगेट, स्क्रीनिंग और बाइंडिंग मटेरियल का यूज़ होता है।
वहीं जो WMM होता है वो सिर्फ इसमें एग्रीगेट का यूज़ होता है, तो जिसमें इसमें जो ग्रेडिंग रिक्वायरमेंट होती है वो WMM से कुछ डिफरेंट होती है। तो इसमें हर साइज़ के एग्रीगेट होते हैं, तो इसको मिक्सिंग प्लांट में वाटर को मिक्स किया जाता है कंट्रोल कंडीशन में। तो यहाँ पे एक प्रॉपरली सुटेबल मिक्स तैयार किया जाता है सरफेस के लिए। तो जो ग्रेडिंग ऑफ मटेरियल है, तो WBM में हम जो कोर्स एग्रीगेट की ग्रेडिंग होती है उसको तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो G1 जो ग्रेडिंग होती है उसकी साइज 90 टू 45 mm होती है, G2 की साइज 63 टू 45 mm होती है और G3 की साइज 53 टू 22.4 mm होती है। वहीं स्क्रीनिंग मटेरियल्स को भी हम दो ग्रेड में डिवाइड करते हैं, 13.2 mm एंड 11.2 mm। तो दोस्तों जो ग्रेडिंग होती है WMM की, उसकी ग्रेडिंग 53 टू 75 माइक्रॉन के बीच में होती है। जैसे कि मैंने बताया अभी कि WM की जो ग्रेडिंग होती है वो WBM से कुछ डिफरेंट होती है। इसमें हर साइज़ के पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन WBM में हमारे पास जो साइज़ ऑफ पार्टिकल है वो WM से ज़्यादा होता है। तो जो कॉम्पैक्टेड थिकनेस होती है WBM की, तो G1 grade के लिए यहाँ पे 100 mm रखी जाती है और G2 grade और G3 grade के लिए 75 mm यूज़ की जाती है। दोस्तों आज की कंडीशन में G1 grade ज़्यादा यूज़ नहीं होता, G2 और G3 ही यूज़ होता है। तो यहाँ पे जो हम जो कॉम्पैक्टेड थिकनेस लेते हैं वो 75 mm लेते हैं। वैसे ही WMM के केस में भी हम जो कॉम्पैक्टेड थिकनेस होती है वो 75 mm से कम नहीं होनी चाहिए और ग्रेडेड मटेरियल के लिए 250 mm तक भी जा सकती है। वैसे ही जो हमारे पास नेक्स्ट क्राइटेरिया है वो वाटर कंजम्पशन का है। जैसे कि मैंने बताया कि WBM का कंस्ट्रक्शन करने के लिए सबसे पहले हम कोर्स एग्रीगेट को मैनुअली स्प्रेड करते हैं और उसके बाद थोड़ा वाटर स्प्रिंकल करके उसके ऊपर रोलिंग की जाती है, फिर स्क्रीनिंग मटेरियल डाला जाता है, फिर वाटर स्प्रेड करके रोलिंग की जाती है ताकि उसके वॉइड फिल हो जाएं और उसके बाद हम बाइंडिंग मटेरियल डालते हैं, वाटर स्प्रेड करते हैं और फिर बाइंडिंग मटेरियल डालते हैं और फिर रोलिंग करते हैं। तो इसमें जो वाटर कंजम्पशन होता है वो ज़्यादा यूज़ होता है। तो दोस्तों जो WMM होता है, WMM में कंट्रोल कंडीशन में OMC पे वाटर मिक्स किया जाता है और OMC पर वाटर मिक्स करने के कारण जो हमारे पास मिक्स प्रिपेयर होता है उसमें बहुत ही कम क्वांटिटी में वाटर ऐड किया जाता है और जो मिक्सिंग होती है वो कंट्रोल्ड मिक्सिंग होती है। और दोस्तों जो कंस्ट्रक्शन प्रोसेस होता है तो जो कोर्स एग्रीगेट होते हैं वो WMM में मैनुअली स्प्रेड किया जाता है, क्योंकि इसमें जो पार्टिकल साइज होता है वो लार्ज होता है, तो जिसको ग्रेडर के द्वारा स्प्रेड किया जाना संभव नहीं होता, इसलिए इसमें मशीनरी के यूज़ नहीं किया जाता WM कंस्ट्रक्शन के केस में। तो जो कोर्स एग्रीगेट होता है मैनुअली स्प्रेड किया जाता है, स्क्रीनिंग मैनुअली अप्लाई की जाती है, बाइंडिंग मटेरियल भी मैनुअली ही अप्लाई किया जाता है। दोस्तों सिर्फ इसमें रोलिंग के लिए मशीनरी का यूज़ किया जाता है।
वैसे ही जो WMM होता है, इसमें जो ग्रेडिंग है हमारे पास वो 53 टू 75 mm के बीच में होती है। तो इसको मिक्सिंग प्लांट में एक सुटेबल कैपेसिटी मिक्सिंग प्लांट में हम मिक्स करते हैं, OMC पे पानी इसमें ऐड करके मिक्स करते हैं कंट्रोल कंडीशन में। तो इसमें हर साइज़ के पार्टिकल्स मौजूद होते हैं। तो इसको पेवर के द्वारा हम इसमें सरफेस पे ले करते हैं। अगर हम यानी मल्टी लेयर कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो जो बॉटम लेयर्स होती हैं उसको हम ग्रेडर के द्वारा भी हम उसको पेमेंट पे स्प्रेड कर सकते हैं। उसके बाद जो टॉप सर कोट है उसको पेवर के द्वारा हम ले करते हैं। तो दोस्तों जो कॉम्पैक्शन होता है, कॉम्पैक्शन में जब ऐसे हम जब कोर्स एग्रीगेट को ले करते हैं, कोर्स एग्रीगेट के बाद हम थोड़ा वाटर स्प्रिंकल करते हैं, फिर रोलिंग करते हैं और उस जो वॉइड्स हमारे पास प्रेजेंट होते हैं उस लेयर में उसको स्क्रीनिंग मटेरियल का यूज़ करके हम उसको फिल करते हैं वाटर स्प्रेड करके और फिर रोलिंग करते हैं। उसके बाद बाइंडिंग मटेरियल अप्लाई करते हैं, वाटर स्प्रेड करते हैं, फिर रोलिंग करते हैं। तो इस तरह से हम वाटर बॉन्ड मैकेडम में कॉम्पैक्शन करते हैं। वहीं जो WMM होता है, WMM में सिंगल स्टेप में कॉम्पैक्शन किया जाता है, क्योंकि जो मटेरियल होता है वो मिक्सिंग प्लांट में हम प्रॉपरली कंट्रोल कंडीशन में मिक्सिंग की जाती है, OMC तक पानी डालते हैं उसमें, तो जो मटेरियल होता है वो होमोजीनियस होता हो, एक तरह से हो जाता है। और इसमें जो हम प्रॉपरली जो ले करते हैं वो पेवर के द्वारा ले करते हैं, तो इसमें सिंगल स्टेप में कॉम्पैक्शन किया जाता है। तो दोस्तों जो सेग्रीगेशन होता है वाटर बाउंड मैकेडम के केस में, तो जैसे कि मैंने बताया कि जो कोर्स एग्रीगेट होता है मैनुअली स्प्रेड किया जाता है, फिर स्क्रीनिंग अप्लाई करते हैं, फिर बाइंडिंग मटेरियल डालते हैं, तो इसमें जो सेग्रीगेशन का चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो इसमें जो फिनिश सरफेस होती है वो नॉन यूनिफॉर्म होती है। तो दोस्तों वैसे ही जो Wet Mix Macadam होता है इसमें जो फिनिश सरफेस होती है वो यूनिफॉर्म होती है, क्योंकि WMM में जो मिक्सिंग प्रोसेस होती है वो मिक्सिंग प्लांट में की जाती है कंट्रोल्ड कंडीशन में, इस कारण जो इसमें सरफेस होती है वो यूनिफॉर्म निकल के आती है, इसमें कोई सेग्रीगेशन नहीं होता। तो दोस्तों जो टाइम ऑफ कंस्ट्रक्शन होता है WBM के केस में, तो WBM में जैसे कि हमने देखा कि जो हम कंस्ट्रक्शन प्रोसेस होती है वो मैनुअली की जाती है, इसमें किसी भी की मशीनरी का यूज़ नहीं करते हैं हम। तो जो भी हम कोर्स एग्रीगेट स्प्रेड करते हैं वो मैनुअली करते हैं, तो इसमें जो टाइम ऑफ कंस्ट्रक्शन होता है वो WMM के केस से ज़्यादा होता है। तो दोस्तों वैसे ही WMM के केस में जो हम प्रोसेस होता है कंस्ट्रक्शन का वो पेवर के द्वारा किया जाता है और मिक्सिंग भी हमारे पास मिक्सिंग प्लांट में होती है, तो faster rate of construction WMM में होता है, जबकि जो WBM के केस में हमारा टाइम ऑफ कंस्ट्रक्शन ज़्यादा होता है। तो दोस्तों इस तरह से जो WBM और WMM होता है, जब WM ज़्यादा ड्यूरेबल होता है क्योंकि इसमें जो मिक्सिंग होती है प्लांट में मटेरियल्स की वो कंट्रोल कंडीशन में होती है। WOMC पे हम पानी मिक्स करते हैं, पानी की रिक्वायरमेंट में भी इसमें कम होती है, ड्यूरेबिलिटी भी होती है और ज़्यादा ये हम कॉस्टलियर भी नहीं होता WBM के केस में। और हाई ट्रैफिक के लिए हम यहाँ पे WMM को यूज़ कर सकते हैं।
लेकिन WBM दोस्तों जो होता है water bound macadam water bound macadam rural roads में ज़्यादा यूज़ किया जाता है क्योंकि इसमें जो मिक्सिंग प्लांट की रिक्वायरमेंट होती है वो भी नहीं रहती और जो हमारे पास मशीनरी की रिक्वायरमेंट होती है उसको भी ख़त्म कर दिया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लेबर के द्वारा WBM में कंस्ट्रक्शन करते हैं ज़्यादा और WMM में मशीनरी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है। दोस्तों इस तरह से हमने देखा कि WBM और WMM के बीच में बेसिक डिफरेंस क्या होता है, किन क्राइटेरिया के बेस में हमने डिफरेंस किया है दोस्तों। तो दोस्तों जो मटेरियल की कंजप्शन रिक्वायरमेंट है उसके बारे में हम किसी अन्य वीडियो में चर्चा करेंगे इसके बारे में। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो में समझ में आया होगा कि दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या होता है। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें दोस्तों। दोस्तों इसी के साथ विदा लेते हैं और मिलते हैं ऐसे वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।